Hello students, welcome to our first chapter of class 9th, matter in our surroundings, और मैं हूं आपका मेंटोर वेद प्रकाश। स्टूडेंट्स, जो हम फर्स्ट चैप्टर करने वाले हैं मैटर इन आवर सराउंडिंग्स, ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। आपने अपने आसपास कितनी ही सारी चीज़ें देखी होंगी, हर रोज़ देखते भी होंगे। बेड, चेयर, पेन, टेबल, लोग, बस, कार, मून, सन, स्टार, न जाने और कितनी सारी चीज़ें। और ये सभी के सभी चीज़ें किसी एक कैटेगरी में आ सकती हैं जिन्हें हम कहते हैं matter. Everything around us, everything in the universe, from a grain of sand to the biggest of stars is called matter. हमारे आसपास की दुनिया में छोटी से छोटी सी चीज से लेकर बड़े से बड़े स्टार तक ये सभी मैटर कहलाते हैं। ये मैटर है क्या? मैटर आया कब? स्टूडेंट्स, आप में से बहुतों ने बिग बैंग के बारे में सुना होगा। बिग बैंग थ्योरी वो थ्योरी है जिससे यूनिवर्स की एग्जिस्टेंस हुई थी, जिसके बाद यूनिवर्स एग्जिस्ट होने के लिए आया था, और उसमें सबसे पहली चीज जो बनी थी वो था मैटर। यूनिवर्स बनाने के लिए जाहिर सी बात है जब स्टार्स बनेंगे, प्लैनेट्स बनेंगे, सन बनेगा, अर्थ बनेगा, ह्यूमंस बनेंगे, तो इन सब चीजों के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? मैटर की। So the basic thing that everything around us is made up of is called matter. ठीक है, हर चीज जो हमारे आसपास में है, हमारी दुनिया में है, हमारे यूनिवर्स में है, उसे हम मैटर कहते हैं। हवा भी मैटर है, पानी भी मैटर है, ओशन भी मैटर है, कोई सॉलिड चीज भी मैटर है, हर एक चीज हमारे आसपास मैटर ही है। ठीक है, और मैटर की बेसिक डेफिनेशन क्या है? Matter is anything that occupies space and has mass, है ना। मैटर वो चीज है जिसके पास मास भी है और वो कुछ जगह भी लेती है। जाहिर सी बात है, अगर आप कोई एक बॉटल कहीं रखेंगे तो उसका भी कुछ मास होगा और वो कुछ जगह लेकर रखेगा। हम खुद कहीं बैठेंगे तो हमारा भी एक मास है, हमारा एक वॉल्यूम है, हम कोई स्पेस कवर करते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें मैटर की कैटेगरी में आती है, इन सबको हम मैटर कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये है आपका basic introduction, what is matter, matter in our surroundings. और इस चैप्टर में हम यही जानेंगे कि हमारे अराउंड जो सारे मैटर हैं, जितनी भी सारी चीजें हैं, वो किस तरीके से बिहेव करती हैं, मैटर कितनी कैटेगरी के होते हैं, क्या मैटर से छोटा भी कुछ होता है और मैटर के पार्टिकल्स होते हैं कि नहीं होते, ये पार्टिकल्स क्या है, मैटर में अट्रैक्शन होती है कि नहीं, मैटर कैसे जुड़े हुए रहते हैं, कैसे हमारा पानी अलग-अलग नहीं हो जाता, कैसे कोई सॉलिड कोई भी चीज़ अपने आप नहीं टूट जाता, कैसे स्टार्स नहीं बर्स्ट आउट हो जाते, कैसे स्टार्स कोई भी रैंडम मोशन नहीं करने लगते, इवेपोरेशन क्या होता है, सॉलिड स्टेट क्या है, लिक्विड स्टेट क्या है, गैशियस स्टेट क्या है, ये सारी बातें हम करेंगे, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे इसी चैप्टर में।